नमन् गणाधिपं गुहं विनायकं गुरुं स्मरन् सुरं सुशान्तदेहिनं त्रिलोकभास्वरीं त्रिकालदर्शिकां नमामि तां परां पृथुस्वरूपिकाम्।
दहेज मांगना कानूनी अपराध है, लेकिन दहेज को लड़की के अधिकार के रूप में नहीं देख सकते। ये सब अलग अलग दृष्टिकोण है। वेद में एक शब्द है वाहतु, इसका अर्थ है दहेज। कन्या दहेज लेकर अपने पति के घर जाती है और वहां जाकर गर्व से दिखाती है कि देखो मैं क्या क्या लेकर आई हूं। लेकिन उसी के साथ मंत्र है जिसमें बताते हैं कि बहू का स्थान क्या है पति के परिवार में। सम्राज्ञेधि श्वशुरेषु सम्राज्ञुत देवृषु ननांदुः सम्राज्ञेधि सम्राज्ञुत श्वश्रुवाः। वधू से कहते हैं श्वशुर, देवर, ननद और सास, इनके बीच तुम सम्राज्ञी रानी बनकर रहो। यह है सद्विचार वेद का, यह है सद्विचार सनातन धर्म का। लेकिन तब तक जब तक तुम वेद के आदर्शों का समग्र रूप से पालन करोगे। ऐसा नहीं कि अरे दहेज तो वेद में भी है और बहू को तड़पाओगे, यह नहीं चलेगा। मां बाप जब सोचते हैं कि अपने नाकाम बेटे को सामने रखकर शादी के नाम पर थोड़ा पैसा कमाएंगे, यह है सोच कलयुग का, तब कानून बदलना पड़ता है, दहेज को गैर कानूनी बनाना पड़ता है। इतना कुछ इसलिए कहना पड़ा कि भीष्म जी ने जो कुछ भी किया इसके ऊपर आलोचनात्मक बनने का सामर्थ्य हमें नहीं है, ये स्थापित करने के लिए। तो काशी नरेश की कन्याओं के स्वयंवर मंडप पर भीष्म पहुंचे और अंबा, अंबिका और अंबालिका इन तीनों कन्याओं का अपहरण करके ले आए अपने छोटे भाई विचित्रवीर्य से विवाह कराने। तीनों कन्याओं को लेकर भीष्म जी हस्तिनापुर पहुंचे और उन्हें सत्यवती को सौंप दिया। विवाह की तैयारियां धूमधाम से शुरू हो गई। एक बात और, कन्याओं का अपहरण और उल्लंघन की बात नहीं हो रही है, विधिवत विवाह किया जा रहा है। तीनों कन्याएं रानी बन रही हैं हस्तिनापुर की। तीनों में से सबसे बड़ी थी अंबा। अंबा ने भीष्म जी से कहा, आप बड़े महात्मा हैं, बड़े धर्मज्ञ हैं, बड़े ज्ञानी हैं।
आपने जब हमारा हरण करके यहां लेकर आया, उससे पहले ही मैंने मन ही मन राजा शाल्व को, जो स्वयंवर की सभा में मौजूद थे, उन्हें मन ही मन अपने पति के रूप में स्वीकार कर लिया था और वे भी मुझ में अनुरक्त हो गए थे। आपका कुलाचार क्या है मुझे नहीं पता, लेकिन उसके अनुसार जो भी उचित है उसे कीजिए। भीष्म जी ने अपनी माता सत्यवती, गुरुजन और मंत्रियों से चर्चा की। यह निर्णय लिया गया कि अगर वो कन्या स्वेच्छा से वापस जाना चाहती है तो जाएं। अंबा चली गई शाल्व के पास। शाल्व के पास जाकर उसने कहा, मैं भीष्म से आज्ञा लेकर आपके पास आई हूं, मुझे स्वीकार कीजिए। हमारे बीच मन ही मन जो संबंध हो गया था उसके बारे में भीष्म को मैंने सूचित किया तो उन्होंने मुझे जाने दिया। अब हम विवाह करके सुख से रह सकते हैं। शाल्व ने कहा, मेरे सामने ही, मेरे देखते देखते ही भीष्म ने तुम्हारा हाथ पकड़ लिया था, तुम्हें रथ में बिठाकर ले गया था। उसके आगे क्या हुआ क्या नहीं हुआ मुझे नहीं पता। मैं कैसे मानूं कि तुम दूषित नहीं हो गई हो? मैं किसी के उच्छिष्ट को स्वीकार नहीं कर सकता। हमारा विवाह नहीं हो सकता। अंबा रोती हुई भीष्म के पास वापस चली गई। उसने भीष्म से कहा, आपने मेरा हाथ पकड़ा, इस कारण से राजा शाल्व ने मेरा त्याग कर दिया। आप धर्मज्ञ हैं, महाभाग हैं, आपको ही मुझे स्वीकार करना पड़ेगा, यही धर्म है। भीष्म जी बोले, तुमने पहले ही कहा था कि तुम्हारा मन शाल्व के ऊपर आसक्त है, तो मैं कैसे स्वीकार करूंगा तुम्हें? एक काम करो, अपने पिता के पास वापस चले जाओ। अंबा वहां से निकली और किसी निर्जन स्थान पर जाकर तपस्या करने लगी।
श्रीजगदम्बायै नमः।